नमस्कार प्रदानमत्री जी नमस्कार प्रदानमत्री जी जी जाते हैं आज कोई इस दिशा में और जागरूप करने की कोशिस नहीं करनी चाहिए हमें प्रफिसर साब आप तो स्वया मिर्स्क शेत्र के विश्य सग्या है और इसलिए आप सच क्या है जूड क्या है बहुत बलीभाती परख सकते हैं इन विश्यों में हमसे ज़्यादा ज्यान आपके पास है और उसके बाद भी आपको चिंता होना बहुत जायज है हमारे हां डॉक्टरों को पूछे बिना ही सर्दी जुकां बुखार की दवाएं लेने की आदत है रेल के डिबे में अगर हम टाविल करते हो और अगर एक बच्चा रोने लग जाए और लंबे समय तक रोता राय बन न करें तो रेल के सभी डिबों से लोग आँ आँ करके सला देंगे ये दे दो वो खिला दो वो पिला दो ये हमने रेल के डिबों में देखा होगा मुझे लगता है कि हमने इन आदतों से बचना है कोरोना के संक्रमन का इलाज अपने स्तर पर बिलकुल नहीं करना है घर में रहना है और जो करना है सिर्फ और सिर्फ डॉक्टरों की सला से ही करना है टेलीफोन पर अपने डॉक्टर से बात कीजिए उनको पूछिए अपनी तकलिफ बताईए क्योंकि करीब करीब सबी परिवारों में किसे ने किसी डॉक्टर का परिचे होता है हमें ध्यान रखना है कि अभी तक कोरोना के खिलाब कोई भी दवाई कोई भी व्यक्षिन पूरी दुनिया में नहीं बनी है इस पर हमारे देश में भी और दिसरे देशों में भी हमारे जितने साइन्टिस्ट हैं वैज्यानिक हैं अनुसांधान करने वाले लोग हैं वो तेजी से काम कर रहे हैं काम चल रहा है और इसलिए मैं कहूंगा देशवासियों अगर आपको कोई भी किसी प्रकार की दवाई का सुझाव दें क्रिपां करके अपने डॉक्टर से पहले बात कीजिए सिर्फ डॉक्टरों से सलान लेने के बाद ही आप दवाईयां ले आपने खबरों में भी देखा होगा कि दुनिया के कुछ देशों में अपनी मर्जी से दवाईये लेने के कारण कैसे जीवन संकट में पड़ रहे हैं हम सभी को हर तरह के अंद्विस्वास से अफ़ाओं से बचना है डॉक्टर गोपाल जी मैं आपको आभारी हूँ कोई कि आप तो विज्ञान के साथ जुड़े हुए हैं और गंगा की चिंता कर रहे हैं और यह जो समाज जीवन में चल रहा है इसके आपको काफी चिंता हो रही है लेकिन मुझे भी स्वास है कि हमें लोगों को समझाना होगा